आधी महबत आधा फसाना ढूंड ले एद अपना ठेकाना सीखा है तुमने पड़ा दिल को जलाना छोड़ दिया है तुमने हम को मनाना हां तेरे गाल लाके में जितरी गावाके हां बड़ा पच्ताए हां बड़ा पच्ताए तुमे कत्रावे तुमे परवारे क्यों इतना सताए क्यों इतना रुलाए तुमे क्यों इतना रुलाए तुमे क्यों इतना रुलाए जितरी ओतना रुलाए तुमे क्यों इतना रुलाए मुझा देखो जड़ा, ठीक है ना ऐसे ही करना आपको, आईए, आपकी बारिया आए, नहीं, आए, आए, मैं कैसे, अरे, सम्रा इसको बताओ ना, मुझसे नहीं होगा ओह, एक बार ठाए तो करो, और नहीं तो क्या, अच्छा, मैं ना, कर लूँगी लेकिन एक बार तुम भी कर के देखो अरे, मैं क्यू करूँ अब भाई, शादी आपकी, आपके रिंगी हाँ, और वो देखो, चाया भी, पहले हम खा लेते हैं, फिर प्रॉमिस मैं तुम्हें चार बार करके देखा हूँ पादा, अच्छे चलो ठीक है, वैसे भी अच्छा कुछ खाने पीने को मिला, मुझे तो लग रहा था, आते कुछ मिलेगा भी नहीं बहुत ही नदीदी बात किये तुमने इफ्रा बताओ जरा, इसमें नदीदेपन की क्या बात है हाँ सुबह से काम करके मेरे तो हाज्छा लोगें बात थक गई हुएं आहिए घान नहीं किया जब तुमारी शादी और तो मैं भी कर बालूगी सारे काम अब भी मेरी शादी का हूँगी मुचसे बशे बद्सेफे पल्से पल्सामरेजी की शादी बगी और साम आलेकौ्म वालेकुम स्सालाँ वालेकुम् स्सालाँ मेरे? हां.. यह विए क्coming लिए.. कंकlı अभरेदे यहिए हॉर हैं का इए.. मेरे भाते तो hack what up.. और रोल एम मापम है वोग अरे जोको रोलाड़ा होई हम उना का सकते आपको तो आप अपनी अपी से पूछ ले ना ने कुछ खाने तो मैं ले आतो हूँ सम्रा से पूछू। सायरा कोई बात निया मुझसे पूछ ले मैं भी हुआ हूँ कोई बात निया मुझसे पूछ ले मैं भी हुआ हूँ आप इक लिए तो लेकर आप आपनी आपी से पूछ लिया और उने कुछ चाहिए तो मैं ले आ तो आपी बता दो ना उनका बहुत दिल चाहरा आपको कुछ किलाने को लेकिन मेरा कुछ दिल नहीं करा खाने को सुली आपने, इन्होंने तो कुछ नहीं खाना, लेकिन मेरा बहुत पज्जा खाने का दिल चाह रहे है, ठीक, मैं ले आप अरे नहीं, मजाक कर रही हूँ, बस हम तो चाह पी के घर जा रहे हैं, घर जा रहे हैं, मैं ड्रॉप कर देता हूँ, कोई जरूरत नहीं, अरे अफ् को छोड़ा हूँगा, तो आप मुझे बता देना, मैं ड्रॉप कर दूँगा, जरूरत तो आप ये ठाली जगे जरूप करें, मैं ड्रॉप कर दूँगा, तो आप ये ठाली जगे जरूप करें, मैं ड्रॉप कर दूँगा, तो आप मेरा विचारा भाई, पता है कॉलेज म आमने सही से एक लफ भी नहीं बोल पा रहा है इफ्रा वो कौन सा शेर है खालिप का? इश्क ने हमको निकमा कर दिया वरना हम भी आद्मी थे काम के तो, कैसी फुजूल बात दे कर रही हो? और वो भी इफ्रा के सामने तो, बच्ची नहीं हूं, मैं सब नजर आ रहा है मुझे रहते ना? अम्मी कहने थी के मेरे जाने के बाद घर बर को सूना हो जाएगा तो, मेरी भावी बन जाओ उफ! इंतिहाए फुजूल बान चलो भी बहुत पैकिंग वाकिंग हो गई घर चले हमें देर हो दो हाँ भाई चलो अचो रुको ना साथ, वो मेरी होने वाली भावी मेरा मतलब है मेरी फ्रेंड को उसके घर चोड़ाओ जा रहे है चलो इफ्रा हाँ अचो सुनो अचो अचो ले जो शर्मारी है नहीं थांक यू फिर कभी इंशाला आओंगी न तो प्रैक्टिस भी कराओंगी अरे ले जो यार नहीं बुरा लगता है अरे सम्रा खा लेगी पड़ी लिखी कितनी है आपके बेटे से तो बहुत जादा पड़ी लिखी है बीए किया है बस बीए हाँ कमस का में में तो होना चाहिए इसके बाप का बहुत बड़ा कारोबार है और इसकी मा तो स्कूल में उस्तानी है तीन भायों की इकलोती बेहन है देने दिलाने का भी तगड़ा आस्रा होगा अब लड़की तो देखे कितनी प्यारी कितनी खूबसूरा थे लोग तो बड़े स्याने लगते है अरे मर्द के पास पैसा होना चाहिए तालीम का क्या है और अल्ला का दिया बहुत कुछ है हमारे पास तो फिर बाजी बयाना कर देना पिर देखे रिष्टे की बाद में कितनी तेजी से और कितनी जिल्दी आगे बढ़ाती हूं तौबा है बतूर पैसे के नाम पर कैसे राल टपकती है तेरी जा मेरा बटवा लेकर आ पांच हजार देती हूं तो अरे बाजी सिर्फ पांच हजार देखें बाजी राशिद का रिष्टा ते हो गया ना तो फिर मैं पूरे पचास अजार रुपे लूँगी अरे बात की बात में देखी जाएगी पहरे तू बात तो चला आप लड़की देखें खांदान देखें अरे आपकी तो खांदान में वाव वाव हो जाएगी ये तो है राशिद का है? सदार मुखार सर वो अपने किसी दोस्ते मिलने के लिए के लिए दर हलो राशिद का है? राशिद का रहे ते किसी दोस्ते मालकी पेमिंट लेनी है अच्छा तुम चोरों के हुआले करके मालकी पेमिंट लेनी के लिए उनना वाव साप हाँ? सर्झ, हमें तो यही पता कर गए थे सर्भ क्या बता कर गए तो, तुम पता करूंगा कहा गए लेकर मुझे तुम किसे लोगों की जूरोट नहीं है जो मुझे से अधा मेरे बेटे के वफादार हो निकल यहां से आगे अपना हिसाम निकल यहां चलाओ सर्च वो मैं बताता हूँ के राशी साब कहा गए है कहा गए है कहा गए है झाल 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 आशेद तुम्हेमेश बड़ाया दिया सबस्लिबॹ यहां भीन ऐसी बंद उजाता है ? तो इसे बनको जाएगा ? इस दिल में मैं रहता हूँ, मैं दुनिया तबाह कर दूँगा पड़े दावे करते हो आज मालो, मायोस नी पी हूँ ऐसा ना हो, कि तुम हार जाओ क्या बात कर दी आपने, जो हार जाए, वो महबबत ही कहा है पड़र, बस यही तुम्हारी अदाफ, मेरी जान ले लेती है, फिदा हो जाती हूँ साथ भाई, आपकी गाड़ी तो बड़ी अच्छी है थैंक यू वस ही पिष्ले आपके प्रोमोशन होई यह ना, तो उस ही का इसाए साथ भाई, आप चाहते थी आपके साथ आगे बैच जाए तो अगर आप वाकी ऐसा चाहते है तो आपको ना बात करनी पड़ी के मेरी अमी से, आप काम करें साहराबाजी के शादी के बात अपनी अम्मी को मेरे घर लिया है अच्छा है न, अम्मी अभू, आप दोनों को साथ गुंदे पिरने का लाइसेंस दे देंगे न, ठीक है न इफ्रा, क्या बोलती जा रहे हो तुम? नहीं नहीं विशे, आइडिया बुरा तो नहीं है आपके इतला के लिए एड़े मेने अप्रिकेशन दाब दी नुकल का वेटा है आपके अपनी अपों तो मान जेंगे न? अहाँ, अरे ये रश कैसा हो रहा है? मैं देखती हूँ तो पुल्णा जाने लाम से बैठे डाटर रुके न, मैं देखती हूँ अरे इफ्रा रुको इफ्रा, इफ्रा मेरी बात जा रहा है? अटाउज बीड को सामें से आके जाना है में मेरी गाड़ी मिली टेकराने के लिए इनको इनकी तो देख क्या रहा है, अटाओ अरे, ऐसे कैसे? आपकी गलती है न? आपकी है न? गलती है न? आप लेके जाएंगे से हॉस्पिटल अरे, कब तक हम इनके जुल्म पर खामोश रहेंगे किसी को तावाज उठानी होगी न? वह पस बीबी, कहान है तू? क्या पक्वास कर रही है? मैं वह हूँ जिसने आपको वोट दिया है जिसका आप न जाएस फादा उठा रहें ऐसे नहीं जा सकते आप उठाएं से और गाड़ी में डाले जब वोट चाहिए होते हैं को हमारे जवाज उपे आजगाते हैं आपकी से मर्तर छोड़ लें NO! NEVER! उठाएं से और अपनी गाड़ी में डाले आप तर्षी जीं करएज्या, पर्षी जीं करएज्या परने कश्मिल ले। करें जोड़ी में डाला रहें आपकी स्थाय एंड़ी जोड़ी जा राज़ा जोड़ी में सब्सक्क्राइब लोग दिन उन्यक्ति यह करेंग। आपको बचने की ज़रत नहीं, अच्छो के साथ में बहुत अच्छी है, तुम्हें तुम्हें घर चल के बताती है अच्छी है, तुम्हें अच्छी है झाट पार अच्छी है विला के लाव से वे तुई आइँ या कर रहे हैं वो मुखतार साब आए इदर आए अब इदर आए इदर आशलिया तूला आए पुला हैं असलालेकम साब क्या हो बत्तमीजी अब सलाम तो कर रहे हैं क्या हो गया है जाओ काम करो बला तो नरास क्यों हो रहे हैं और क्या क्या रही हूँ याब अच्छे जह आ रही हूँ पर लगी अपा मैंने कुछ नी किया मैं तो बस वैसे ही यहां पे बेया बेशरम अपा यहां कुछ नी कहना इज़त है लोगों मेरी गर चलो बस गारी में बटो आगे मिखे चलो जाना आगे पीछे है चलो चलो परोदे यागे अल्दीद वालेकूम असलाम, असलाम लेकूम, वालेकूम, वालेकूम, कैसे रहा तुम लोगों का दिन? वहाँ अच्छा, आपको पता है? आज मैने इतनी अच्छी स्पीज दिया ना सबको बहुत पसंद आई, और फिर चले कर सायरा के घर, वहाँ पर तुमेने इतना काम कर और उसके बाद अब वो अपने घर आई है तो थक गई है वो कोई काम नी करेंगी इसके बावजूद अब आप कोई काम नी करेंगी के चुन सारा मैं संभाद नहीं इस अच्छी बत्ची जिस घर में भी जाएगी ना ये मेरी बेटी जननत मना देगी उस घर को हम अवैसे अपमी, संभाद जिस घर में जाएगी ना उस घर का लगा लगा लिया मैंने इफरा? हाँ वो है ना साहरा बाद जी उनके भाई है साथ अपमी ये फजूर बात कर रही है आप इसकी बात मत सूने एक मिनित कौंसी फजूर बात कर यू मैं हाँ अम्मी, सायरा को जो भाई है ना साथ इफ्रा क्यो बखपा करी हो अम्मी, ऐसा वेसा कुछ नहीं है बेटा, तुम जाओ किछन में मैं थोड़ी दिर में चावल लाती हूँ तुम बाकी चीजें देखो अम्मी, आप इफ्रा की बातों में बिलकुर मताईएगा कौनसी बातों में ना? अभी तो इफ्रा ने मुझे कुछ बताया है नहीं परले मुझे तफसील बताएगी तो फिर मैं सोचाओगी कि बात इसकी सुननी है नहीं हाँ, और ऐसे भी आपका क्या काम है पूमें आपर दो बड़े बाते कर रहे है रहती है पर कर रहे था अच्छा हैं लगा है हमई आपया है कर दो आपको बता रहनी है छोपारी है अच्छा था ही जो बाई है हमी हो और अपी को इतना पसं करते है इप मत्ता वह एयार था सारव की हlike सारणी öदग ना हमारे घर तब देखे कर हमारे घर आएगा, तब देखे अमी साद भाई बहुत अच्छे है और उनकी अमी तो बहुत ही सूइट है सोचे के बिटा पैसे साइरा अची बच्ची है एक दो बार उसकी मां से भी मेरी उलाकात हुई है सुल जी ओ, यह महसिब खातूम लगी हुझे और नी तो क्या और साद भाई तो बहुत ही अच्छे है पताये मेरा बस चले ना तो मैं अभी इनकी बात तै कर दूं कसम से बस बस इतना जोश दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है रिष्टे नाते सोच समझकर किये जाते हैं भाई क्यों ना खुश हुम है बताएं जारा हमारे घर में पहले शादी का फंक्शन हो गई है अरे वो तो जब होगा सो होगा अभी जाओ, जाकर पहन का हाथ बटाओ किचन में चलो जी पहले बिए कोई चंगे एक वाई लड़का यहां वगा बाते नहीं चुनाएं प्लीज मेले चिप्स बनादो आप जाएं वे चेंज करने जाओ यहां किया? बजार मेरा तमाशादी करा था बेटे तो बाप का बाजू होते हैं इजजत के रखवाले होते हैं और ये निरी बदनामी आपका तो बेटे बिलावजा गूम गया है बहाने की जरूरत क्या थी आपको सुन रही है तुम इसकी बात देख रही है उसका अंदाज ऐसे बाप से बात करते है सुन रही हूं बिलकुल अपने फयास चचा पर गया है आपको पता ना बखशे वो भी अबाजी से ऐसे बत्तमीजी से बात करता था अब फून का असर तो होगा ना आखिर उसने बच्पन गुजा रहा है वाहां हाँ बेटा तुम्हारा आवारा बदमाश और इल्जाम तुम लगा दो मेरे भाई बे तुम्हारी याददाश के लिए बता दू कि आफिया और फयास को हमने खुद अलग किया था उस वक्ट ये तीन साल का था कौन से बत्तमीजी देगी फयास की इसने खुन के असर की बात कर रही हूं मुख्तार साब अच्छा चलो मेरे गंदा खुन हो गया ओके तो कुछ असर अपने मामू के पाकिजा खुन से ले लेता ला फुराडी हे हुंडी का काम करने वारे घटी है लोग अब मेरे भाईयों को बीच मेलाने की जरूरत नहीं है कर नहीं सका तो तुम्हारे खांदान में किसी ने कालिज की शकल देखी है डाल दें डाल दें सारे इल्जाम मुझ पर मेरे बाईयों पर मेरे मेके वालों को बस बुरा कहते हैं अब और तुम कान खोल के सुन लो अगर राहे रास पर नहीं आए ना तो मैं आख कर दूँगा तुम्हे खामखा मेटर खूंगा है अइस थीक ही तो गह रहे हैं तुम्हारे अबबा अरे तुम जानते उनके गुसे को वो गुसे में कुछ भी कर सकते हैं मैं भी उनीका बिटा हूं मैं भी गुसे में कुछ भी कर सकता हूं और आग करना कोई ताहसान नहीं होता आग कर दूँगा अरे बात तो तेरे अबबा की बिलकुल ठीक है चलो ठीक है दोस्तों में जाओ अला गुला करो बैटो फिल्म चिर्म देखो मैंने कब मना किया ले सदरे आलियवकार आज हमारे घर में आलू के चिप्स बने और जो सबसे ज़रूरी बात है वो यह है कि मैंने अपनी वाल्दा से अपनी बेहन के रिष्टे के बारे में बात किये अख ढ़तों की डर तो इसस बात का है कि यह सादी पर पहनना है तर तो इस बात का हिद्धाय तुमारा डिबेट कॉमपटिशन नहीं हो रहा वाज़ूरत ही अपनिसे अब मैंने कोई फुजूल बात निकिए? मैंने कोई फुजूल बात निकी अब इक प्रायर मुझे टें अच्छन तो है ना? पता नहीं क्या मतलब है पता नहीं मुझे तो बहुत अच्छे लगते इतने पड़े लिखे हैं हैंसम इफ्रा मुझे भी शादी नहीं करनी ये अच्छा है पढ़ने लिखने के वॉरन बाद शादी करनी मैं जॉब करना चाहती हूँ अम्यबू का हाथ बटाना चाहती हूँ ये जॉब कहां से आगई बीच में? मैं आप साब की शादी की बात कर दी हूँ जॉब कहां से आगई मतलब मैं तो हमेशा से जॉब करना चाहती थी ये जो अम्यबू के दिमाग में बेटाना होने का गम है ना? हमेशा से ये सोचती थी कि मैं बेटा बनके उनका बोश्पूरा कर पली जितना मैं आपको जानती हूँ ना आप से नहीं हो ये जॉब वाउब हाँ घर आप अच्छे से संभाल सकती है लग से कि मैं आप हाँ साइरा हाँ साइरा हलो हाँ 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 जी आप मुझे इफरा की बात में सोचने पर मजबूर कर दिया मुझे पहले आप से पूछ लेए है देखे मुझे कुछ नहीं बताना आपको आप मुझे पसंतो करती है मैं साहरा की शाथी के बाद अम्मी को अपके घर पिजवा सकते हूँ देखे शादीवादी अब मुझे नहीं करनी मैं जॉब करना शाहती हूँ हाँ तो कोई मसला ही नहीं है आप जॉब कर सकती ही शादी के बाद मुझे को इतराज नहीं नहीं मगर आप किसी और को पसंद करती है नहीं नहीं वो बात नहीं है तो फिर कोई मसला ही नहीं है इसका मतलब है ममी को पिजवा सकता हूँ ऐसा कब कहा मैंने? आपने कहा नहीं लेकिन आपकी बात का मतलब तो मैंने नहीं निकाले देखे, आप मेरी बातों से अपनी मर्जी का नतीज़ा मत निकाले मैं आपको खुआना नहीं चाहता हूँ सची मुआपद होती है इंसान उसे पाकरी दम लेता इसलिए मैं आपका इंतदार करें हाँ, लेकिन मतलब ये कि आप साहरा की शादी पर आई रही हैं जी मैं आ रही हूँ पर तो पर टीक है, साहरा की शादी के बाद हमारी बारी है हो के बाए हिफरा, ये ये पागल वागल हो गया है मैं उसे शादी करेंगा, शादी के बाद जोब भी करने देगा, घर आएगा अब ये उसे रिष्टा बागे का मुझे कुछ सब्सक्राइब ये तो बहुत अच्छी बात है, माशाला बहुत बहुत मुभारिक वापी झूला झाला झाला बहुत मुभार बहुत बहुत Bos अब़नकर भी मैं ऊब भी मुभार एज चरह जूंगा जसे मत रहाग अब बादा एल चस्वारीक वावाब कर दो कर दो कि इस उमर में लोग पहुंच कर नमाज रोजा अल्ला रसूल का नाम लेते हैं और एक आप हैं दिन रात गाने सुनते रहते हैं पूरा दिन गाने रात को गाने सुने बना नहीं नहीं आती आपको है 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 कि तुमारे कहने पर छोड़ती हैं कभी कभार गाने सुन लेता हूं अब तो चाहती है तो फिर अब इंपर अबंदी लगाने हैं बात करने ती हुजया आपसी है हाँ, हाँ, बोलो. माशाएलला से, अमरी समरा ने अम्मे कर लिया, उसकी तालिय मुकमल हो गई. हाँ, पता है मुझे, बड़ी लाइक है मेरी बेटी, मुझे फखर है उस पर. फखर के साथ, फिकर भी करें आप. से, किस बात की है, फिकर? भी, शाद ही नहीं करने क्या बच्चीयों की. समरे की तालिय मुकमल हो गई है, दो साल में इफरा भी फारिग हो जाएदी. वह यह तो, मैंने सोचा ही नहीं. हालके बाप तो बेटी के प्यदाइश के साथ ही बेटी की शादी का सोचने लगते हैं. वह एफया अचा रिज़ा, भी जहीज, वह तो चाहीं रहा से जाएख, अच्छा बेटी आति शादी. तो अच्छा रुटिए शाया आयाती. झालिया झालिया नहीं का ओसो तो और शाया है? आप आये दर मेरे पास पेटे आप आप आये दर मेरे पास पेटे आप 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 अब अब अधार भाही से बात करें ना माशाला से इतना लंबा चोड़ा बिजनेस है उनका और मरहूम अबाजान की जाएदाद अगर वो कुछ हाँ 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 मैं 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 करूँ अब भाहिजान से पाथ अब देख लूँ तरहाँ अब देख लूँ गाव अब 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 दियाई तसलिया अपने बेटे को आप भी तो गुसे की हद कर देते हैं मुखतार साब तुमने भी अगर थोड़ी सखती की होती ना तो इतना हो भी गड़ता ही मैं तो सोच रहूं के क्या वो क्यानानों सारत का जो रिष्टा वगर कराने आती है बतूल हाँ बतूल उसे कहो को रिष्टा देखे इसके लिए कोई शरीफ और नेक पड़े दिखे लोग हो कई बार उसे कहा है मैंने एक बार भी ढंका रिष्टा नी दिखाया उस आरत में बस आती है चाए विसकुट और वापसी का किराया लेकर चली जाती है तो अपना म्यार थोड़ा सा नीशे कर लोना अच्छा रिष्टा देखते वक्त अपने बेटे को भी नजर में रखा करो क्यों? क्या कमी है मेरे बेटे में? खुशकल है, स्मार्ट है बस जरा सी तालीम की कमी है और तालीम की कमी को दौलत पूरा कर देती है और किरदार की किरदार में जरा सा भी चुब लोता ना सारी दुनिया की दौलत भी नहीं चुपा सकती है उसे ठीक मैं जोड दे कर कहती हूं बतूल से बतूल बतारी थी के बहुत अच्छे और खांदानी लोग हैं अपने बेटे करतूल बताजी थे नंको किसी बाते कर रहें कौन से करतूल क्या कर दिया मैंने ऐसा कमाल है जो घर में देकर वोई कर रहा हूं जिन बच्चों के बाप आप जैसे हो ना वो कवारे ही मर जाते हैं और जिनके उलाग तुम जैसी हो जीते ही मर जाते हैं लो अरे आप दोनों तो सुकून से बात करें आज हम जाना है रिष्टे के लिए आज? हाँ बतूल बतारी थी के चाय पर बुलाया उनोंने तो मुझसे पूछना शाहिए था ना पहले? अजीब बातें करते हैं मुक्सार साफ पहले कह रहे थे कि जल्दी करो अब जल्दी कर रही हो तो भोर लें कि मुझसे पूछा क्यू नहीं अमा मैं भी साथ चलूँगा यह दो लडके नहीं जाते मैं और तुम्हारे अबबाजी जाएंगे अबबाजी की शादी जो हो जाएंगे शादी तो मेरी है मैं पसंद करूँगाना लडकी सुनो इनकी बाते चलो ठीक है ना मैं बात कर लूँगी हम राशित को भी साथ ले जाएंगे जिन्दगी तो इसी ने गुजारनी है अच्छा लडकी को खुदी देख लेगा वैसे बदूल बड़ी तारीफ कर रही थी उन लोकों की अल्ला रहम करे हम के बस क्या मतलब है इस बात का क्या मतलब है अपने काम से काम रखो समझे तम अच्छा डबरूटी पकडा मझे अच्छा डबरूटी पकडा मझे ये लिजे घर के बने ये मेरा बड़ा बिटा अच्छा असलाओ मुलेटो महदी उसलाओ असलाओ मुलेटो बादाओ मुलेटो हूँ रुटो प्सक्राओ बासे लिए अच्छू अच्छू अच्छु और बताईए, बेटी क्या करती है? मास्टर कंप्रीट कर लिया है, अब घरदारी सीख रही है जाहरे जी, बच्चियों ने तो घर के काम ही करने होते हैं अब बुलाईए ना? जी मैं बुलाईए जी मैं बुलाईए कितनी तालीम है आपके बेटे की? बतूल ने तफसील तो बता दी हो जी जी तालीम ज्यादा नहीं है लेकिन सारा कारोबार समाल रखा है मैंचारा कारोबार तो समाल रखा है इन्होंने लेकिन इज़त पूरे बादार में लोटाते फिरते हैं ये जाए कहना है ये ये अचारही हो लेकित जी सिद्धे साथे लोग हैं सिद्धी सिद्धी बात करते हैं हमने अपने बेटी को शरीफ खांदान में भीयाना है ना कि ये गुंडे या मावाली के हवाले करें अब क्या पक्वास कर्रा है? अराम से राशित क्या हुआ है